नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। महागठबंधन में ऊपरी सतह से भले ही सब कुछ ऑल इज वेल नजर आता हो, लेकिन अंदर ही अंदर कुछ भी ठीक नहीं चल रहा। आरजेडी के नेताओं का तंज कसना जदयू पर लगातार जारी है। जब से महागठबंधन की सरकार bihar में काबिज हुई है, तब से लेकर अब तक महागठबंधन के अंतर्गत आरजेडी के नेता हमेशा जदयू पर हावी होने की कोशिश में लगे रहते हैं। कई तरह के बयान दिए जाते हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ अपशब्दों का इस्तेमाल किया जाता है, मर्यादा तोड़ी जाती है और महागठबंधन धर्म का उल्लंघन भी किया जाता है। लेकिन जो आश्चर्यचकित करने वाली बात है वो ये होती है कि आरजेडी के शीर्ष नेतृत्व के तरफ से चुप्पी साध ली जाती है, तो वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी इस पूरे मसले को दरकिनार कर देते हैं। तेजस्वी यादव इस पर कोई एक्शन नहीं लेते, तो वहीं नीतीश कुमार भी साइड हो जाते हैं। सबसे पहले आरजेडी के दो नेताओं के तरफ से इस सिलसिले की शुरुआत की गई। एक तरफ जहां आरजेडी कोटे से पूर्व कृषि मंत्री सुधाकर सिंह, तो वहीं दूसरी तरफ से आरजेडी कोटे के bihar सरकार के वर्तमान शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर। इन दोनों के द्वारा विभिन्न मुद्दों पर तरह तरह की टिप्पणियां की गई, अपशब्दों का इस्तेमाल किया गया, जिससे सियासत ने कई दफा bihar से लेकर दिल्ली तक में उबाल भरा। जदयू की तरफ से अल्टीमेटम आरजेडी को जारी किया गया कि आप अपने नेताओं की जुबान को संभाल लें, वरना इसका खामियाजा आपको ही भुगतना पड़ सकता है और महागठबंधन की सरकार में सबसे ज्यादा नुकसान आरजेडी को हो सकता है। लेकिन आरजेडी के नेताओं ने एक ना सुनी, उनके तरफ से लगातार बयान दिए ही जा रहे हैं, चाहे वो सुधाकर सिंह हो या फिर प्रोफेसर चंद्रशेखर। और अब इन दो मंत्रियों के बाद नीतीश कुमार ने टारगेट कर लिया है bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को, जहां नीतीश कुमार ने तंज कस दिया है सबके सामने, जिससे तेजस्वी यादव की बोलती बंद हो गई। दरअसल bihar में बनी महागठबंधन सरकार कार्यकाल संभालने के बाद से ही चर्चा में है। शपथ लेते ही दो मंत्रियों को लेकर विवाद हो गया। उसके बाद राजद की ओर से नीतीश को लेकर बयानबाजी का दौर शुरू हो गया। स्थिति इतनी बिगड़ गई कि जदयू ने आरजेडी कोटे के मंत्री पर कार्रवाई की मांग कर दी। उसके बाद शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर ने मैस लेवल पर लोगों को नाराज करने वाला बयान दे दिया। उन्होंने रामचरितमानस को लेकर ऐसे टिप्पणी की कि पूरे bihar में उन पर दर्जनों मुकदमे दर्ज हो गए। इसके बाद जदयू ने खुद को राजद के स्टैंड से अलग कर लिया। मामला अभी कुछ शांत हुआ ही था कि चंद्रशेखर ने एक बार फिर बयान दे डाला। रामचरितमानस को लेकर उन्होंने फिर से विवादित बयान दिया। उसके बाद जदयू विधायक संजीव कुमार की ओर से उन्हें इस्लाम कबूल करने की सलाह दी गई। यहां तक तो ठीक था। उसके बाद आरजेडी कोटे के मंत्री ने कैबिनेट में आने वाले प्रस्ताव को पहले ही मीडिया में लीक कर दिया। फिर क्या था, नीतीश कुमार भड़क गए और इसे नियम के खिलाफ बताया।
सियासी जानकारों की माने तो नीतीश कुमार बिल्कुल अनुशासन में चलते हैं। मुख्यमंत्री संवैधानिक प्रावधानों की कद्र करते हैं। नियम के खिलाफ कुछ भी होने से उन्हें अच्छा नहीं लगता। नीतीश कुमार ने उस बात पर आपत्ति जताई है कि जिसमें कैबिनेट में बिना पास हुए प्रस्ताव की जानकारी मीडिया को दे दी गई। नीतीश कुमार ने इस मामले को लेकर आरजेडी कोटे के मंत्रियों की क्लास लगा दी। इतना ही नहीं, मंत्री इसराइल मंसूरी पर लगे हत्या के आरोप से नीतीश आहत हुए। उन्हें विधानसभा में विपक्ष के सामने झुकना पड़ा। नीतीश कुमार ने कहा कि वे मामले की जांच करवा लेंगे। उन्होंने कहा कि अधिकारियों को निर्देश दिए जा चुके हैं कि मामले की जांच की जाए। इसराइल मंसूरी पर कांटी में प्रदर्शन कर रहे एक युवक की हत्या कराने का आरोप लगा है, जिसे लेकर पक्ष हमलावर है। बहरहाल bihar में सात पार्टियों के महागठबंधन की सरकार चल रही है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इन दिनों अपने मंत्रिमंडल के राजद कोटे के मंत्रियों को ही नसीहत दे रहे हैं। ऐसे में कई तरह के कयास भी लगाए जाने लगे हैं। नीतीश कुमार शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर के रामचरितमानस को लेकर दिए गए बयानों से पहले से ही नाराज है। इसके बाद मंत्री ने कैबिनेट की बैठक के पूर्व ही शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर सोशल मीडिया पर जानकारी शेयर की तो मुख्यमंत्री को नागवार गुजरी। मंत्री ने सातवें चरण की शिक्षक नियुक्ति नियमावली का ब्यौरा कैबिनेट में जाने से पहले ही उनके स्तर पर लीक हो गया। इसके बाद नीतीश कुमार ने विधानसभा में ही उन्हें नसीहत दे डाली। नीतीश कुमार ने राज्यपाल के अभिभाषण पर सदन में बोलते हुए मंत्री की ओर इशारा करते हुए नसीहत देने के अंदाज में कहा कि कैबिनेट के बाद पहले ही मीडिया को बता देते हैं। उन्होंने कहा कि कैबिनेट में भेजे जाने की बात सार्वजनिक नहीं की जाती। उन्होंने आगे कहा कि जब कैबिनेट में पास हो जाएगी तो घोषणा होती है। गौरतलब है कि नीतीश कुमार ने कहा कि हम अखबार में देखें कि शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर के हवाले से खबर छपी थी। शिक्षा मंत्री पर तंज कसते हुए कहा कि कैबिनेट में भेजे जाने की बात को सार्वजनिक नहीं किया जा सकता। संविधान में प्रावधान है, लेकिन अखबार में छपने लगा कि कैबिनेट में प्रस्ताव भेज दिया गया है तो ये गलत है। कहा जा रहा है कि मुजफ्फरपुर के कांटी में एक युवक की हत्या के मामले में मंत्री इसराइल मंसूरी पर आरोप लगाए जाने के बाद भी मुख्यमंत्री की किरकिरी हो रही है। भाजपा द्वारा इस मामले को सदन में उठाए जाने के बाद नीतीश ने मंत्री को नसीहत दे डाली है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का आखिरकार गुस्सा आरजेडी कोटे के मंत्रियों पर फूटी पड़ा, जहां उन्होंने सार्वजनिक तौर पर सदन के भीतर पक्ष और विपक्ष के सामने आरजेडी कोटे से मंत्री को नसीहत दे डाली और कह दिया कि बातें सार्वजनिक नहीं की जाती है कैबिनेट की, क्या इतना भी आपको मालूम नहीं है क्या? नीतीश कुमार को सुशासन बाबू कहते हैं। कहा जाता है कि नीतीश कुमार अनुशासन की बेहद कद्र करते हैं और वो उसे हिसाब से अपने कार्यों को करते हैं। उन अनुशासन का उल्लंघन उन्हें कतई भी बर्दाश्त नहीं है, इसलिए प्रोफेसर चंद्रशेखर को उन्होंने सदन के भीतर ही लताड़ दिया था। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। नमस्कार।